नमस्कार, ABP News में आपका स्वागत है, मैं हूँ रोहित सिंग सावल और इस वक्त बिहार का जो ताजा राजनेते घटना क्रम हैं, उस पर पल-पल का अपडेट हम लगातार आपको दे रहे हैं और हर बड़ी खबर बिहार के सियासी उठापटक के आपके सामने लेकर आ रहे हैं, हमारे तमाम सही होगी हमारे साथ जुड़े होएं और इस वक्त एक बड़ी खबर आ रही है पटना से, कल इस्तिफा देंगे CM नितीश कुमार इस वक्त की सबसे बड़ी खबर, विहार के सियासी पर सबसे बड़ी खबर, अब ये तय हो गया है कि कल नितीश कुमार इस्तिफा देंगे और इस्तिफे के बाद पटना में शपत ग्रहन भी होगा, ये तस्वीर अभी तक पूरी तरह से साफ हो गई है यानि कल नितिश कुमार इस्तिफा देंगे और शपत भी लेंगे आपको बता दें कि कल सुभह दस बजे बैठक भी बुलाई गई है जेडियू विधायक दल की कल बैठक होगी और इसके बाद नितिश कुमार राजभवन जाएंगे और जाकर अपना इस्तिफा राज़पाल को सौपेगे निधी श्री मेरी सहयोगी हमारे साथ जुड़ी हुई हमारी समधाता निधी इस वक्त की सबसे बड़ी खबर क्योंकि अभी तक सिर्फ कयास और अटकले लगाई जा रही थी जी निधी बिल्कुल रोईद सबसे बड़ी खबर इस वक्त हम अपने दर्शकों को दे रहे हैं कि कल का दिन ही है जब सब कुछ हो जाएगा सुबह 10 बजे के बाद निधीश कुमार स्तीफा देंगे और उसके बाद हलो आवाज आ रही है जी बिल्कुल आपके आवाज सुन रहे है निधी अपनी बात पूरी किजे बिल्कुल रोई देखे स्तीफा देंगे और उसके सासत मैं आपको बता दूँ कि समर्थन पत्र भी तयार हो चुका है जो कि स्तीफा देने के साथ समर्थन पत्र भी सौपा जाएगा यानि नहीं रूप रेखा क्या होगी ये तयार हो चुकी है कार्ट्स भी छपने के लिए जा चुके हैं ये बड़ी खबर है कि शपत ग्रहन के बाद यानि नितीश कुमार नौवे मुखे मंत्री के तौर पर जब शपत लेंगे इसको लेकर कार्ट्स भी छपने के लिए दे जा चुके हैं और एक और बात मैं आपको बता दूँ कि माजी के घर पर जो बैठक चल रहे थी वो खत्म हो चुकी है माजी अपने चारों विधायकों के साथ समर्थन देए है नितीश कुमार को यानि जहां मोदी रहेंगे वहीं माजी की चारों विधायक भी रहेंगे और आपको बता दे कि समर्थन पत्र भी तयार हो गया है जो कि माजी कल नितीश कुमार को स्वापेंगे और वो समर्थन पत्र फिर दिया जाएगा राजिपाल को और मैं आपको बता दूँ कि चुकी समर्थन पत्र देने के बाद शपत ग्रहन और उसके बाद अविश्वास प्रस्ताफ अवद बिहारी चौधरी के खिलाफ चुकी वो स्पीकर है आरजीडी के और इस वज़ा से नो कॉन्फिटेंश मुझे लेकिन ये तब होगा जब वो कर लेंगे उसके बाद एक तस्फीर में आपको दिखा दूँ इसी बीच रोईत ये आपको पोस्टर जो बहुत कुछ कहती है कुछ दिर पहले तक जो गयमा गयमी चल रही थी माजी को लेकर के बिहार में बाहर है बिन माजी सब बेकार है तो माजी पर जो डोरा डालने की क क्लियर हो गया है तो चारो विधायक इंटैक्ट है और कल नितीश कुमार कल इस वक्त की बड़ी खबर कि दो डेपिटी सीम होंगे नितीश कुमार कल इस्थिफा देंगे और उसके बाद नवी बार बतोर मुख्य मंत्री शपत भी ग्रहन करेंगे नितीश कुमार हमारे सयोगी प्रकाश कुमार लगातार हमारे साथ बने वे प्रकाश तो कल बिहार की तस्वीर एक बार फिर साफ हो जाएगी जो संचे थी जो तमाम अटकले थी वो दौर भी खत्म होगा और अब बारी है कि जो नई सरकार बनेगी वो फर्मूला क्या है और वो फर्मूले की तस्वीर भी अब धिरे-धिरे सामने आ रही है कि दो जापिटी सीएम और मंत्रियों को लेकर भी तस्वीर धिरे-धिरे साफ हो जाएगी जी प्रकाश किशोर प्रसाद और सुशील मोदी दोनों एक ही जाती से आते हैं एक ही तबके से आते हैं इसलिए सुशील मोदी का नाम सबसे जादा सबसे आगे है और प्रबल है इसकी पीछे वज़ा नितीश कुमार है नितीश कुमार जब अलग हुए थे तो उस वक्त उन्होंने ये बाते कही थी कि अगर सुशील मोदी सरकार में शामिल होते तो शायद वो ऐसी परिस्तिती नहीं आती वो अलग नहीं होते उनका तारतम में बना रहता सरकार और केंद्र के बीच में पार्टीयों के बीच में अब पहले जैसे मदूर रिष्टे हुए करते थे एक दूसरे से बाते होती थी वो खत्म हो गई थी अरुण जेटली के जाने के बाद तो एक फुल का काम सुशील मोदी कर सकते हैं और एक मेच्योर नेता के तौर पर भी सुशील मोदी की पकड़ रही है बीजेपी में तो उनका नाम सबसे जादा प्रबल दाविदार के रूप में संभावित नाम में सुशील मोदी का आता है और दूसरा रेणु देवी क्योंकि यह ती पिछडी जाती से आती हैं पिछली दफे भी वो महिला भी है और ती पिछडा भी है तो जाहिर है कि इस कोटे में फुल फिल करता है नितीश कुमार, सुशील मोदी और रेणु देवी यह तीनो नाम संभावित में से स्पष्ट है कि नितीश कुमार की अगवाई में संकार होगी और इसके अलावा हम पार्टी से जो जीतना अबाजी की पार्टी है उनके भी एक को प्रतिनिद्द्यत मिलेगा हाला कि शपत गरहंड में के समय में कल के शपत में होंगे या नहीं होंगे यह कहना मुश्किल है लेकिन यह जरूर है कि आने वाले दिनों में तस्वीरें साफ होंगी और जो पुराना फॉर्मूला था रोहेट जो बीजवेपी और जेडियू के बीच में वो चार पर एक यानि चार विधायक पर एक तो उस हिसाब से उसी फर्मूले के हिसाब से मंतिमंडल का भी विस्ता गठन होगा और उसी हिसाब से बटवारा भी होगा तो बिलकुल यानि प्रकाश अब यह तस्वीर साफ हो गई है कि कल आप एक बार फिर से साक्षी बनेंगे गभा क्योंकि जो देरी हुई उस देरी के बाद कई तरह की अटकरे लग रही थी कि अभी बीजेपी और नितीश कुमार के बीच में एक एक बात को पुखता करके या जा रहा है लोगसभा चुनाव तक की भी बात हो रही है सीटों को लेकर भी बात हो रही है इसके बारे में क्य उनके सीएम पद पर कोई चर्चा नहीं होगी कोई कॉंप्रमाईज नहीं होगा और ये भी सफ़श था कि 2025 तक नितीश कुमार जब 2020 में एंडिये से चुने गय थे तो बीजेपी ने एलान किया था कि 2025 तक वो सीएम बने रहेंगे तो जाहिर है कि लोगसभा चुनाव के क्या नजरिया आता है क्या उसमें बदलाव आ सकते हैं ये फिर ये दोनों पार्टिया मिल बैटकर पूरी कर लेंगे बातचित कर लेंगे लेकि 2024 का लोगसभा चुनाव जीतना बेहर ज़रूरी है बीजेपी के लिए भी और नितीश कुमार के लिए भी बड़ी खबार इस समर्थन वापिस नहीं लेगी यानि आरजेडी ये चाहती है कि पहला कदम वहां से उठाया जाए क्योंकि अब तस्वीर पूरी तरह से साफ है लेकिन उसके बावजूद आरजेडी ने ये तई किया है जो बड़ी खबर आ रहे है सूत्रों के लिहास से कि आरजेडी इस त पंदेश देने की कोशिश सीधे तोर पर कि साफ हम तो आखरी वक्त तक खड़े थे आपने नाता तोड़ा तो जाहिर है कि इस विशे पर भी जब उनके से पूछा जाएगा तो कुछ इस तरह का ही जवाब आएगा जो शायद नितीश कुमार को सालों तक सालता रहेगा और नितीश कुमार लालू याद भले भाति जानते हैं कि अगर उनको मॉका दिया गया सरकारसे बाहर आने का खुज से अगर बाहर निकलाते हैं तो नितीश कुमार फिर स्कीपा भी नहीं देंगे और सीधे C.M. बने रहेंगे और पीछे से समर्थण आएगा तो जाहिर है कि ऐसा कुछ नहीं चाहते हैं, उनका मानना ये है कि नितीश कुमार ने गल्ती की, उन्होंने वो वाइदे जो किये थे वो पूरे नहीं किये, वही बार-बार पलटते हैं, इस इलजाम का फाइदा ले करके चुनाव में जाएंगे अभिशेक उपाधिया भी हमारे साथ जुड़ गया अभिशेक, तो आरजेडी के खेमे से जिस तरह से अभी प्रकाश भी बता रहे थे कि सिधे तोर पर एक मैसेजिंग कि वो बलकुल आरजेडी ने कहा है कि आखरी वक तक जब तक नितीश कदम नहीं उठाते तब तक समर्थन वापस नहीं लेने जारी आरजेडी इस तरह का जो तमाम सारे जो कयास थे कि तेजस्वी आदो की अगवाई में एक कोशिस की जाएगी कि सरकार बनाई जाए इस सरकार को गिराए जाए समर्थन वापस लिया जाए सब बिलकुल नहीं होने जा रहा है सीधा सा नित जेपी के लिए कहा था मरते दम तक नहीं साथ जाओंगा इस तरह की बात यह सब किया जाएगा बड़ी खबर आ रही है बिहार के सियासे घटना करम के बीच उत्तर प्रदेश से इस वक्त की एक और बड़ी खबर देखिए यूपी की सियासत पर अभी की जो बड़ी खबर है कॉंग्रेस के खेमे से दरसल अखिलेश यादव के फॉर्मूले से कॉंग्रेस सेहमत नहीं है दरसल अखिलेश यादव ने आज ट्वीट करके जानकारी दी कि 11 सीट पर कॉंग्रेस चुनाव लड़े उत्तर प्रदेश में बाकी सीट पर समाजबादी पार्टी और चुका है और अब उत्तर प्रदेश में भी असार देखे किस तहा के बरे है सीधे तोर पर अखिलेश यादव के फॉर्मूले से कॉंग्रेस सेहमत नहीं है और इस वक्त हमारे साथ आशीश कुमार सिंग हमारे साथ जुड़ गया है आशीश कॉंग्रेस 20 से 25 से चाहती है औ और अखिलेश यादव ने ट्वीट करके कह दिया कि 11 सीट कॉंग्रेस को दी जाएगी यानि सेहमती और असेहमती का खेल फिर से शुरू हो गया क्योंकि अखिलेश यादव के ट्वीट के बाद ये संदेश था कि अखिलेश यादव ने अगर ये ट्वीट किया है तो सेहम अखिलेश यादव से बात करेंगे जो मुझे अब टॉप सोर्सेज ने बताया है उसके मुताबिक कॉंग्रेस सूत्रों का ये कहना है कि ये यूनिलाटरल अनॉंस्मेंट था अखिलेश यादव की तरफ से 11 सीटों को लेकर के बड़ी बात मैं आपको बता रहा हूँ कॉंग कि कम से कम 20-25 सीटों पर उनको कंसीडर किया जाए और ये मांग अखिलेश यादव के सामने रखी जाएगी कि ये नंबर अफ सीट्स जो उन्होंने डिकलेर किया या अनएक्सिप्टिबल है इसको इसका खता और बढ़ाए और कॉंग्रेस को और नंबर अफ सीट्स अखिल दूसरी तरफ बिहार में जटका लगया इंडिया को बहुत बढ़ा और कल उस पर अधिकारिक मोहर भी लग जाए कि नितिश कुमार का इस सिफा देते ही और इस बीच उत्तर प्रदेश से इस तरह की खबर आना जाहिर से बात है कि जो इंडिया गठबंधन बचा है उसके इन बहुत बड़ा जोल्ट, बहुत बड़ा सियासी जटके के तोर पर इसे देखा जाए इसलिए संभव है कि अलाइंस पर कोई सहमती बन जाए लेकिन अपने आप में ये बहुत बड़ी खबर है कि आज जो एलान किया अखिलेश यादव ने कॉंग्रेस के टॉप सोर्सेज कहते हैं कि इस तरह की कोई सहमती नी थी यूनिलेटरल आनॉंसमेंट था अखिलेश जुनेते घटना क्रम है उस बीच एक खबर बहुत बड़ी हो जाती है और इंडिया गठबंधन के लिए एक बार फिर से संकट के सिती और जादा बढ़ जाती है एक बार फिर पटना का रुक करते हैं और एक बार फिर पटना से इस वक्ति एक और बड़ी खबर आ रही है ये खबर भारतिये जरता पार्टी के खेमेस है कल फिर से बीजेपी के एहम बैठक होगी पटना में ये बैठक होगी बीजेपी के तमाम वधायक इसमें शामिल होंगे और बीजेपी के प्रभारी और सांसत भी इस बैठक में शामिल होंगे ये बैठक भी महतुपूर्ण ह चली और इस बैठक में जो तमाम भारतिये जनता पार्टी के विधायक थे कई विधायकों ने ये भी आवाज उठाई कि हमें मुख्यमंत्री पद मांगना चाहिए जेडियू से प्रकाश जी हमारे साथ लगा तार बनों जी प्रकाश क्या कहना है कल की भारतिये जनता तो पूर्ण है यानि दस बजे जेडियू की बैठक और उसके बाद क्योंकि आगे की जो प्रक्रिया होनी है राजभवन जाना है स्तीफा सौंपना है फिर शपत लेनी है लेकिन बीजेपी की बैठक भी काफी है मैं बीजेपी की बैठक है चाहे हम की बैठक है जो पार्टियां एंडिये में शामिल रहेंगी उनके विधायक दल की बैठक होगी यह आपचारिक बैठक होगी अभी क्या है कि एक बैठक हो रही है सबसे मिलने का बात करने का सबकी बात सुनने का समझने का लेकिन यह बैठक होगी जिस बैठक में ये तैय किया जाएगा कि समर्थर दिया जा रहा है एक सुनाय जाएगा लोगों को फर्मान कि केंदरी ने तैय किया है और हमें मानना है और इस हिसाब से वो तयारी रहेगी कि जैसे ही निटीश कुमार इस्तीफा दे करके आएंगे समर्थर का पत्र सौ पहेंगे राजिपाल को और समय ले लेंगे इसके बाद से तुरत आएंगे फिर एंडीए की सामुहिक बैठक होगी एक अने मार्थ जो सीम आवास है उसमें और फिर वहाँ पर निटीश कुमार नेता चुरे जाएंगे तो अब कल जो कुछ भी होना है वो आपचारीक जो विधायक दल की बैठक होती है विधान मंडल दल की बैठक होती है विधान मंडल दल से मेरा मतलग है कि विधान विहार में दोप है एक विहार विहार परिशद है और एक विहार विधान सबा है तो दोनों के नेताओं की यानि दोनों MLA MLC भी बैठेंगे और तै करेंग निधी श्री जहां पर मौजूद है और पोस्टर में लिखा है कि आप देख सकते हैं पटना के बिहार में बहार है बिन मांजी सब बेकार है ये पोस्टर और ये पोस्टर बिहार में जर्चा का विशेस वक्त पटना में बना हुआ है निधी श्री इस पोस्टर के ठीक नीच के-दि raining कि पूस्टर नोच दहए जेटा ने था mi-dια को से ज plot के दिए फडुसतिश्ज Notरyer र Хотब करने छेर। कि इसको कोई सेंस है इसको कुछ बुल नहीं आता जो तमाम बाते नितिश कुमाने उनको कही थी लेकिन सवाल यह है कि जीता नामाजी एहम रोल प्ले कर रहे हैं यह आपको बिहार का मैप नजर आ रहा होगा और यह पोस्टर के जरीए दरहसल यह संदेश देने की कोशिश है कि कितना भी हमें इग्नोर करोगे हम कहीं न कहीं स्टैंड करते हैं इस पूरे सियासी घटना करम के बीच और यही वज़ा है कि जीता नामाजी अपने चार विदायकों को लेकर बिल्कुल कोर बैठक जिस तरही किसे की जाती है गुप्त बैठक की है और इस पर मन्थन हुआ है यह भी चर्चा दिन बढ़ थी कि क्या उनको मनाने की कोशिश की जा रही है आरजीडी के तरफ से कॉ और नहीं जाने वाले हैं जी रोहित बलकुल लिदी और एक और बड़ी खबर आरजीडी के खेमें से स्वक्ता रही है कि आरजीडी ने अपने तमाम विधायकों को अगले तीन दिन तक पठना में ही रहने के लिए कहा है आरजीडी के सभी विधायकों को लालु यादव का निर्देश है कि अगले तीन दिन तक पठना में ही रहें तो आरजीडी के तमाम विधायक पठना में रहेंगे आरजीडी की तरफ से दिखे पीच बीच में जो खबरें आ रही हैं अभिशेक का एक बार रूप करते हैं अभिशेक तीन दिन तक आरजीडी के विधायक पठ सब्सक्राइब वो किस तरह से चेंज किया जाएगा उसमें क्या कवायद होगी ये बहुत सारी इंट्री केसी हैं रोहित लेकिन एक 20 का बेंचमार्क है वो है नितीश कुमार का स्टीफा देना उसके पहले और उसके बाद ये सेनारियो है वो डिफरेंट हो सकती है इसलिए तीन दिन तर रुपने की ये बात जो है वो सामने आ रही है बिल्कुल तो ये बड़ी खबार लगातार बिहार के जो राजनेते घटना करमें उससे चुड़ी हुई और एक बार फिर से में प्रकाश करूँगा प्रकाश अब तस्वीर साफ है लेकिन जो NDA के जो बाकी सही होगी दल है जीतनरा माजी की बात अभी निदीच बता रही थी लेकिन लोकसभा चुनाव को जोड़कर अब अगला पड़ाओ ये है बिहार में सरकार फॉर्म हो जाएगी जो दिल्ली से खबरे आ रही है वो ये है कि भारतिये जनिता पार्टी ने लक्ष तयकिया है बिहार में 40 सीट जीतने का और नितीश कुमार से जो गठवन्दन है इसके पीछे बड़ी बज़े बीजेपी के लिहास से ये है तो सीट शेरिंग को लेकर भी चर्चाय शुरू होगे दिल्ली में कि बीजेपी जादा हिस्सेदारी मांगेगी इस बार बिहार में देखे ये जो फॉर्मूला है मुझे लगता है ऐसा कि जो पिछली बार जो फॉर्मूला था उसी हिसाब से इसली बार क्या था 17-17 सीटे हुई थी सिर्फ लजेपी के लजेपी था उसमें तो इसलिए उसको बाकी सीटे 6 सीटे दे दी गई थी लेकिन इस बार जादा लोग जादा जगह बटेगी जैसे जीतर नमांजी है बिहार में उपेंद्र कुश्वाहा है चिराग पासवान है तो ऐसे में नितीश कुमार और बीजेपी को कहीं न कहीं या तो कॉम्प्रमाइज करना होगा या इन तीनों को जो रहे इनके साथ आ लेकिन जब 40 सीटों के सीट का बटवारा का समय आएगा तो उस वक्त में सबसे जादा मुश्किल होगी कि चिराग को मनाना उपेंद्र कुश्वाह को मनाना और मांजी को तयार करना इस बात के लिए कि नितीश कुमार और बीजेपी अगर बराबर बराबर लड़ते हैं त क्या 16-16 सीटे फलड़ेंगे बाकी सीटे छोड़ी जाएंगी तो सबको घटना होगा और कंप्रमाइज करना होगा इसके लिए फिर अलग से बैटक होगी तो ये सारी चीजे भी देखना होगा कि उस समय में क्या मुश्किले आती हैं और क्या मनमुटा होता है ठाला कि जो म अभी भी सीटों पर बामलाटका हुआ देखिए एक और कटक दल है पशुपती पारस जो है वो केंद्र मंत्री भी है मोधी मंत्री मंडल में तो उनको कैसे एड़्जस किया जाएगा तो ये जो बड़ा कुनबा तो बन गया है बिहार में सरकार भी बना रहे हैं लेकिन लो और वो एंडिये के लिए बड़ी चुनोती होगी बीजेपी के लिए बड़ी चुनोती होगा अपने तमाम सही होगी घटक दलों को मनाना अभिशेक का रूप करूँ अभिशेक आज जो नितीश के घर पर चाय पार्टी होने वाली थी उसको लेकर क्या अपडेट है क्या तल गई है क्या अपडेट है निदी आ रहा हूँ आपके पास भी आ रहा हूँ कोई बड़ी ख़बर निदी के पास अभी से की बता है इसमें नितीश कमार को कहीं कोई दिक्कत नहीं आने जा रही है बैठक का ठलना और और जेडियू के भीतर किसी तरह की समस्या होना इंका आपस में कोई इंटर कनेक्शन नहीं है रोही बलकुल बलकुल निदी निदी के पास चलें जी निदी इस वक्त में आपको एक खबर दे रही हूँ कि हम पार्टी जुसने मोदी के साथ जाने का ये पबलीक लिए आलान तो किया है लेकिन हम पार्टी के तरफ से बारगेन की जा रही है कि उनको दो मंत्री पद मिले और आपको बताते हैं पिश्ली बार सरकार में हम पार्टी थी निदीश के तो एक मंत्री यानि चार विधायकों में दो मंत्री की मांग इस वक्त हम पार्टी कर रही है और क्या ये मांग पूरी हो पाती है ये देखना होगा लेकिन फिलाल यही मांग की जा रही है कि चार विदायकों में कम से कम दो मंत्री पद मिले हम पाटी को जी बलको लिदी तो ये बड़ी खबर की जीतनराम मांजी भी बारगेन कर रहे यान ये आखरी दौर में वो भी चाहते हैं कि सटा में हिस्सेदारी जादा मिले ये लड़ाई भी कल तक जरूर चलती रहेगी क्योंकि हर कोई चाहेगा सही होगी दल की हिस्सेदारी सरकार में ज्यादा मिले